जय हिन जय भाहर दोस्तों एक टेक चनल अपका स्वागत है आपके लिए लेकर आए हैं हम Micromax का X420 इस मोडल है इसमें नहीं तो आवाज जा रही हो और नहीं आ रही है हम आपको बताएंगे कि हैंडशेट में प्रोब्लम क्या आ सकती है इसमें हेड़फोन का सिंबल आ रहा है बना हुआ नहीं तो इस सिंबल से नहीं तो आवाज जाती है और नहीं आती है हम आपको ये सिंबल हटा के दिखाएंगे हैंड़ सेट चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाएं है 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 friendship color सरेल तरह किसे कोलना चाहिए ए ह ह ह ह ह ह ह हुआ ह ह ह ह थ हेंड सेट खोलने से पेच अठाने के बाद इससे खोलने के बाद यह अराम से खोलने से यह डिस्प्ले बाइट होने का बहुत ज्यादे खत्रा होता है कि यह हैंड्सेट हमारा कुल गया है इस पेले को बड़े प्यार से इसकी सीलिंग अराम से उतारनी चाहिए इस पीकल की डिब्बे को निकाल ले अराम से निकाल लेंगे अब स्कूर्णि रिधी और से उल्थ हैंड्सेट में कई मोंस्च्ण हो तो सबसे पहले से कंगें अ अच ही 4 है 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 इसेट को सबसे पहले खोलने के बाद ही स्पीकर निकालते हुए स्पीकर को बढ़ प्यार ची निकालना चाहिए और यह लाइट है एंड्सेट की लाइट इसको भी बढ़ प्यार ची निकालना चाहिए सबसे पहले हैंड्सेट को चेक करें कोई बाद टूटा हो दनी है और फिर हैंड्सेट की सफाई करेंगे हैं हमें थोड़ा सा थिनर ले लेंगे थिनर लेंगे हम सफाई कर लेंगे यह आई पी थेनर की बहुत रहा है इसे इसे साफ किया है साफ करके हम चेक करके देखते हैं कि सिम्बल हटा नहीं हटा और यह हमारा सफाई के बाद भी हैंड्सेट का सिम्बल नहीं इटा इसमें कुछ और पार्ट सोट है वो चेक करना पड़ेगा क्या पार्ट सोट है और हैंड्सेट को उन कर रहे हैं और हम दोपिनों को सोट करके चेक करेंगे कि सोटिंग यहां तो नहीं है सोट करके निशान अट जाता है न तो वो भी चेक करना पड़ता है लेकिन इससे भी नहीं हो पारा है इससे भी हैंड्सेट की लेड़ का सिम्बल नहीं अट रहा एक चोटा पार्ट यहां पर होता है इसको हटाने के बाद यह सोट हो जाता है यह पार्ट हमने हटा दिया है और हम हैंचट को उन करेंगे और सिम्बल हट जाएगा जैहिन जैभार दोस्तो हमारे चैनल को लाइक करें सस्काइब करें और कमेंट करें और यह हमारा सिम्बल हट गया है लील का सिम्बल हट गया हमारा जैहिन जैभार दोस्तो हमारा सैट ओके है लाइक करें सुस्काइब करें थेंक्यू झाल